डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, जब हमारा देश अंग्रेज़ों से आज़ाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था, उसके बाद हमारे देश में उसका कोई अपना संविधान नहीं था। इस देश को किस तरह से शासित किया जाए इसके लिए एक उपयुक्त संविधान नहीं था, जिसके कारण आज़ाद होने के बाद अंग्रेज़ों के द्वारा जिस शासन से देश को शासित किया जाता था उसी के नियम चलाए गए। परंतु हमारे देश में जितने भी महान लीडर थे उन लोगों ने सोचा कि हमारे देश का अपना एक संविधान होना चाहिए, और तभी से उन्होंने जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके कुछ समय बाद ही उन्होंने संविधान लिखना प्रारंभ कर दिया और संविधान बनाने में करीबन तीन साल लगे। तो उसी तरह का यह चैप्टर दिया हुआ है, तो हम लोग इसको संक्षेप में पढ़ लेते हैं, देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये Class 5 का SST बुक है और चैप्टर 11 है। इस चैप्टर का नाम है हमारा संविधान और शासन प्रणाली। तो हमारे संविधान से किस तरह से हमारे देश को शासन करने में मदद मिला, आसान हुआ, तो इसी के बारे में यह चैप्टर दिया हुआ है। तो हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। अपने देश की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष की कहानी हम पढ़ चुके हैं। हमारे देश को 15 अगस्त 1947 को विदेशी शासन से मुक्ति मिली। उस समय देश के सामने अनेक प्रश्न तथा समस्याएं थी। सर्वप्रथम आवश्यक प्रश्न था देश का शासन चलाने की व्यवस्था करना, क्योंकि उस समय हमारे पास कोई अपना संविधान नहीं था। उसके बाद दो व्यक्ति, यहाँ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और भीमराव अंबेडकर, समिति के अध्यक्ष बनाए गए। एक समिति बनाया गया और उन दोनों उसके अध्यक्ष बने। संविधान सभा की स्वीकृति के बाद 26 जनवरी 1950 से नया संविधान लागू किया गया। तो 26 जनवरी को हम लोग जो झंडा फहराते हैं तो उसी उपलक्ष्य में फहराते हैं कि उस सब उस दिन जो है हमारा नया कानून हमारे देश में लागू हुआ था। संविधान यहाँ पे इस संविधान को बनाने में लगभग तीन वर्ष लगे। यहाँ पे यहाँ सामान्य रूप से बतलाया गया है संविधान बनाने में तीन वर्ष लगभग लगे। तो इसमें एक्चुअल जो है दो साल ग्यारह महीना बाईस दिन रहता है। आप लोग देख सकते हैं, किसी और बुक में दिया होगा। संविधान के दो मुख्य उद्देश्य होते हैं। पहला, सरकार के विभिन्न अंगों के आपसी संबंधों की व्याख्या तथा दूसरा, सरकार एवं नागरिकों के आपसी संबंधों की व्याख्या। इस तरह से दो उद्देश्य हैं। सरकार के विभिन्न अंग, तो कई प्रकार के सरकार में कई लोग होते हैं, तो उन लोगों के बीच में क्या रिलेशनशिप होना चाहिए, उन लोगों को क्या अधिकार मानना है, इसके संबंध में लिखा रहता है। और नागरिक और लीडर जो होते हैं, नेता जो होते हैं, तो उनके बीच में किस प्रकार का संबंध होना चाहिए। संविधान हमें यह आश्वासन देता है कि सरकार कानून बनाएगी और स्वयं भी उनके अनुसार कार्य करेगी। कानून बनाने का ऐसा मतलब नहीं है कि सरकार पे वो कानून लागू नहीं होता। कानून सबके लिए बराबर रहता है, सरकार को भी उसके अंतर्गत रहना है और आम जनता को भी। हमारे संविधान की पहली विशेषता यह है कि देश का शासन जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों के हाथों में है। इस संविधान के अनुसार देश में सबसे पहले चुनाव 1952, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था।
और उस समय जो है सबसे पहले प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति चुने गए और पंडित जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री चुने गए थे। इसको आप पहले भी जानते होंगे क्योंकि जीके में अक्सर ही यह सवाल पूछा जाता है कि हमारा पहला प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति कौन थे। तो प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे और प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। लोकतंत्र एवं पंथ निरपेक्षता हमारे राष्ट्रीय एवं सामाजिक जीवन के आधार है। राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए ये बहुत आवश्यक है। लोकतंत्र का अर्थ है कि जो भी लीडर, जो नेता प्रतिनिधि चुने जाएंगे वो जनता के वोट मतदान के मतदान के द्वारा चुने जाएंगे। और पंथ निरपेक्षता का अर्थ है कि यहाँ पे जो भी धर्म अपनाए जाएंगे वो उस पर हमारा कानून कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगा, वो अपने अनुसार कोई भी किसी भी धर्म को मान सकते हैं। मूल अधिकार दिया गया है हमारे संविधान में। तो भारतीय संविधान में नागरिकों के शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक विकास के लिए जो आवश्यक अधिकार लिखे गए हैं उन्हें मूल अधिकार कहते हैं, वे ये हैं। तो मूल अधिकार हम लोगों को दिया गया है, यहाँ पे छह मूल अधिकार है। समानता का अधिकार, कानून के समक्ष भारत के सभी नागरिक समान हैं, जाति धर्म आदि का कोई भेदभाव नहीं है। समानता सभी को एक नज़र से, हमारा संविधान जो है सभी को एक नज़र से देखता है, सभी उसके लिए बराबर है। स्वतंत्रता का अधिकार, सभी लोग अपने यहाँ पे विचारों को प्रकट करने के लिए, अपने कार्य करने के लिए स्वतंत्र हैं। संपत्ति अर्जित करने, रखने, व्यय करने, इसके लिए अपना व्यापार करने के लिए पूर्ण स्वतंत्र है यहाँ पे। और शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो इस अधिकार के द्वारा सामाजिक बुराइयों को दूर करने का प्रयास किया गया है। स्त्री पुरुष या बच्चे का क्रय विक्रय करना, चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों से कारखाना में कार्य कराना, बिना पारिश्रमिक दिए बेगार कराना आदि को अपराध घोषित किया गया है। इस तरह के कम उम्र के बच्चों से काम नहीं करवाना है, कम से कम फोर्टीन ईयर्स से नीचे का बच्चा नहीं होना चाहिए। और बहुत ऐसे लोग हैं जिसको बंधुआ मजदूर कहा जाता था, तो उन्हें हमेशा के लिए अपने यहाँ काम करवाया जाता था और सिर्फ खाने के लिए दिया जाता था। तो ये भी, ये सब जो है शोषण है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जैसे कि बतलाएं कि अपने अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार वे किसी भी धर्म को मान सकते हैं। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, हमारे देश भारत में अनेक धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं जिनकी अपनी भाषा, लिपि तथा संस्कृति है। इस अधिकार द्वारा इनकी रक्षा करने तथा इच्छानुसार शिक्षण संस्थाएं चलाने का उन्हें अधिकार दिया गया है। तो ये जिस प्रकार का धर्म संस्कृति को मानते हैं तो उस प्रकार का वह शिक्षा शिक्षण संस्था बना सकते हैं या उस तरह का शिक्षा ले सकते हैं या दे सकते हैं। न्याय पाने का अधिकार, नागरिकों को अपने मूल अधिकारों की रक्षा हेतु न्यायालय में जाने की छूट है। राज्य के उच्च न्यायालय तथा भारत के उच्चतम न्यायालय मूल अधिकारों के रक्षक हैं। तो किसी के भी अधिकारों का हनन होता है तो वे न्याय पाने के लिए न्यायालय में जा सकते हैं। जिस तरह से मूल अधिकार संविधान में दिया गया है उसी तरह से मूल कर्तव्य भी दिए गए हैं। तो अधिकार उन्हें ही मिलेगा जो अपने कर्तव्य को पूरी निष्ठा के साथ पालन करेंगे। तो यहाँ पे मूल कर्तव्य, दस मूल कर्तव्य दिए गए हैं। नागरिक अधिकारों के साथ साथ उनके मूल कर्तव्यों के प्रति भी देश की जनता को जागरूक बनने के लिए संविधान में दस महत्वपूर्ण कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। ये निम्न है। प्रत्येक नागरिक संविधान के आदर्श, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का पूर्ण सम्मान करें। भारत की प्रभुसत्ता, एकता तथा अखंडता की रक्षा करें। यहाँ पे दस मूल कर्तव्य दिए गए हैं, तो आप इसको ध्यानपूर्वक पढ़ लेंगे।
उसके बाद केंद्रीय शासन, केंद्रीय शासन में केंद्रीय मतलब केंद्र द्वारा जो शासन होता है उसको केंद्रीय शासन कहते हैं। हमारे देश का शासन चलाने के लिए एक केंद्रीय सरकार है। इसका क्षेत्र संपूर्ण भारत है। केंद्रीय सरकार के तीन अंग हैं। सबसे पहले तीन अंग दिया गया है। कार्यपालिका, भारत के राष्ट्रपति तथा मंत्रिमंडल को कार्यपालिका कहते हैं। इसका मुख्य कार्य संसद द्वारा बनाए गए कानूनों के अनुसार देश का शासन चलाना है। व्यवस्थापिका, भारत सरकार की संसद को व्यवस्थापिका कहते हैं। संसद आप जानते होंगे, ये संसद एक बहुत बड़ा भवन है, संसद भवन कहते हैं, और उसमें सारे लीडर्स आकर विचार विमर्श करते हैं कि क्या होना चाहिए, जो समस्याएं हमारे देश में उत्पन्न होती है उसका निवारण किस प्रकार हो। इसका मुख्य कार्य कानून बनाना है, इसीलिए वे विधि व्यवस्था को बनाते हैं व्यवस्थापिका। और न्यायपालिका, न्यायपालिका की सर्वोच्च संस्था भारत का उच्चतम न्यायालय है। कानून के अनुसार न्याय करना इसका मुख्य कार्य है तथा न्याय के क्षेत्र में इसका निर्णय अंतिम माना जाता है। तो न्याय के क्षेत्र में सर्वोच्च न्यायालय जिसको सुप्रीम कोर्ट कहा जाता है उसका न्याय अंतिम होता है। उसका अंतिम न्याय के बाद उसको टाला नहीं जा सकता है। कार्यपालिका, तो सबसे पहले कार्यपालिका की यहाँ पे व्यवस्था दिया हुआ है, उसी में कई भाग कार्यपालिका में है। उसके बाद उसके बाद व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, इसका कोई भाग दिया हुआ यहाँ पे नहीं है, तो इसको थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेंगे। राष्ट्रपति के बारे में दिया हुआ है। कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। राष्ट्रपति देश का सर्वोच्च अधिकारी तथा सेना के तीनों अंगों का सर्वोच्च सेनापति है। यह देश का प्रथम नागरिक होता है। देश का शासन राष्ट्रपति के नाम से ही किया जाता है। राष्ट्रपति का निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है। संसद के दोनों सदनों तथा राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा उसे चुना जाता है। तो राज्य मतलब राष्ट्रपति को किस प्रकार से उसको चुना जाता है, तो यहाँ पे दिया हुआ है संसद के दोनों सदनों तथा राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा उन्हें चुना जाता है। तो यहाँ पे राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच साल होता है। यह पुनः इस पद का निर्वाचन होता है। फिर से जब पाँच साल पूरा हो जाता है तो फिर से नए किसी व्यक्ति को राष्ट्रपति बनाया जाता है और उसको समय से पहले भी हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति को देश के प्रधानमंत्री तथा उसकी सलाह पर मंत्रिमंडल, राज्यपालों, उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों, विदेशों में राजदूतों, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति जैसे महत्वपूर्ण कार्य करने होते हैं। तो राष्ट्रपति का यहाँ पे कुछ कार्य बतलाया गया है, वे इन महत्वपूर्ण कार्य को करते हैं। राष्ट्रपति भारत का राष्ट्राध्यक्ष है। विदेशी राष्ट्राध्यक्षों का स्वागत करना, विचार विमर्श करना, संसद का सत्र बुलाना तथा संयुक्त सदन को संबोधित करना भी उनका दायित्व है। उपराष्ट्रपति होता है राष्ट्रपति के नीचे। राष्ट्रपति के साथ एक उपराष्ट्रपति की भी व्यवस्था है। इनका चुनाव लोकसभा तथा राज्यसभा के सदस्य मिलकर करते हैं। यही सदस्य बहुमत से निर्णय लेने पर उसे हटा भी सकते हैं। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए होता है। इस पद के लिए निर्धारित योग्यता राष्ट्रपति के समान ही है। और इनका काम है यहाँ पे अकस्मात राष्ट्रपति की मृत्यु या अनुपस्थिति पर राष्ट्रपति का दायित्व भी संभालता है। तो इनका कार्य है कि अगर राष्ट्रपति किसी कारणवश उपस्थित नहीं है या अकस्मात उनकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति के कार्य को वही संभालते हैं। उसके बाद प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद।
लोकसभा में जिस राजनीतिक दल के सदस्यों का बहुमत होता है उसी दल के नेता को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार होता है। किसी भी मंत्री को हटाने का अधिकार प्रधानमंत्री को है। संकट काल में देश की जनता को संयम धैर्य हेतु आह्वान करता है। इसी प्रकार मंत्रिपरिषद देश की आंतरिक और बाह्य नीति निर्धारित करती है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी है। तो यहाँ इसके आगे संसद के बारे में दिया हुआ है। भारतीय लोकतंत्र में संसद सर्वोच्च है। इस संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा तथा राज्यसभा। संसद द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति की स्वीकृति आवश्यक है, तभी वह कानून बन सकता है। जब संसद में विचार विमर्श होके कोई विधेयक पारित होता है वहाँ से, तो उसमें राष्ट्रपति की स्वीकृति मतलब उसका हस्ताक्षर होता है और तभी वह चीज़ कानून बन जाता है। तो ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है ये हमारा संसद भवन है। इसके बाद लोकसभा दिया हुआ है। लोकसभा के सदस्यों का प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुनाव होता है। इसके लिए वही सदस्य बन सकता है जो भारत का नागरिक हो, 25 वर्ष की आयु हो तथा सरकारी या किसी लाभ के पद पर कार्यरत ना हो। उसे पहले से ही किसी सरकारी जॉब या इस तरह के किसी कार्य में वो ना लगा हो और 25 साल उसका उम्र हो, इस तरह का स्थिति अगर किसी व्यक्ति का है तो फिर वो लोकसभा के प्रतिनिधि बन सकता है और उसको जनता द्वारा उसको चुना जाता है। 18 वर्षीय प्रत्येक नागरिक मतदान का अधिकार होता है। पागल या दिवालिया मतदान नहीं कर सकता और सदस्य भी नहीं हो सकता। तो ऐसा व्यक्ति जिसकी मानसिक स्थिति सही ना हो वो मतदान नहीं कर सकता और प्रतिनिधि के लिए वो खड़ा भी नहीं हो सकता। उसके बाद राज्यसभा के बारे में बतला रहा है। यह संसद का दूसरा सदन है। भारत संघ के सभी राज्यों के विधानमंडलों के सदस्यों द्वारा इसका निर्वाचन होता है। इस सदन का सदस्य वही बन सकता है जो भारत का नागरिक हो, 30 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। यहाँ पे 25 वर्ष की आयु बतला रहा था और यहाँ पे 30 वर्ष की राज्यसभा में किसी सरकारी या लाभ के पद पर कार्यरत ना हो। तो यहाँ भी वही कंडीशन है, सिर्फ उम्र यहाँ पे ज़्यादा है। तो इस तरह का राज्यसभा में कुछ बतलाया जा रहा है, इसको आप लोग ठीक ढंग से पढ़ लेंगे। न्यायपालिका उच्चतम न्यायालय, तो उच्चतम न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट कहा जाता है दिल्ली में है, सबसे सर्वोच्च न्यायालय माना जाता है। केंद्रीय सरकार का एक महत्वपूर्ण अंग न्यायपालिका है। इसका मुख्य कार्य अपराधियों को कानून के अनुसार दंड देना है। देश में सभी न्यायालय एक व्यवस्था में संगठित है। उच्चतम न्यायालय देश में न्याय की सर्वोच्च संस्था है। भारत का उच्चतम न्यायालय दिल्ली में है। इसका एक मुख्य न्यायाधीश तथा अनेक न्यायाधीश होते हैं। उसमें एक न्यायाधीश जो होता है, एक जज जो होता है वो मुख्य होता है और वहाँ पे कई सारे जज होते हैं। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश की सलाह से राष्ट्रपति ही करता है। तो मतलब वहाँ पे जितने भी जज होते हैं वो राष्ट्रपति ही उनको चुनाव करता है।
और उसकी उम्र जो है 65 वर्ष से कम होनी चाहिए। मतलब अगर उतना उम्र हो जाता है तो रिटायरमेंट का उम्र हो जाता है, इसीलिए उससे नीचे रहना चाहिए, तभी वो जज बन सकता है। सभी न्यायाधीश 65 वर्ष, पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं, परंतु किसी अभियोग के प्रमाणित हो जाने पर संसद के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा उसे हटाया भी जा सकता है। उच्चतम न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश भारत के किसी न्यायालय में वकालत नहीं कर सकते। जो उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट से उसको हटाया जाएगा या वहाँ से रिटायर हो जाता है, उसके बाद वो किसी भी न्यायालय में वो किसी प्रकार का ऐसा काम नहीं कर सकता, वकालत नहीं कर सकता। न्यायपालिका संविधान की रक्षक है। संविधान द्वारा उच्चतम न्यायालय को बहुत अधिकार प्राप्त है, तब वह समय समय पर न्याय द्वारा नागरिकों को संरक्षण प्रदान करता है। तो ये जो पिक्चर दिखाई दे रहा है उच्चतम न्यायालय का ये पिक्चर है। यदि राज्य या केंद्रीय सरकार नागरिकों के मूल अधिकारों का हनन करती है तो भारत का कोई भी नागरिक उच्चतम न्यायालय में न्याय का आवेदन कर सकता है। राष्ट्रपति द्वारा मांगने पर कानूनी सलाह भी दे सकता है। संविधान की धाराओं की व्याख्या करना तथा उसके संबंधों में उठे विवादों पर निर्णय देना भी इस न्यायालय का महत्वपूर्ण कार्य है। उच्चतम न्यायालय सार्वजनिक हित के मामलों में सीधी कार्रवाई कर सकता है। न्यायालय की मानहानि करने वाले, करने वालों को वह दंड भी दे सकता है। भारत का उच्चतम न्यायालय पूर्ण सक्षम एवं सर्वोच्च है। हमारे देश का कानून इस प्रकार का है कि कई बार मुजरिम बच जाते हैं और वे समझते हैं कि कानून से वे हमेशा बचते रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। अंततः वे पकड़े जाते हैं और कानून उसे सजा देती ही है। इस प्रकार भारत के प्रत्येक नागरिक को संविधान द्वारा प्राप्त मूल अधिकारों के उपयोग करने में आने वाली बाधाओं को उच्चतम न्यायालय दूर करता है। जहां यह न्यायालय जन कल्याण के लिए कार्य हेतु सक्षम है, वहीं कानून के उल्लंघन करने वालों के लिए दंड देने की, दंड देने में भी सक्षम है। तो जिसका, जिस प्रकार से नागरिकों के मूल अधिकार का रक्षा करता है, उसी तरह से जो इसका हनन करते हैं उसे दंड भी देता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आप चैप्टर को ठीक ढंग से स्लोली आप पढ़ेंगे समझ समझ कर, क्योंकि यह काफ़ी लंबा चैप्टर है और काफ़ी आवश्यक चैप्टर है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया हुआ है और काफ़ी सारा क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। भारत का संविधान किस स्थिति को लागू हुआ, ये क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, तो क्वेश्चन नंबर टू मैं आपको आगे नहीं दूंगा, इसलिए आप यहाँ पे ही समझ लें और देख लें। राष्ट्रगान, राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रीय संपत्ति का सम्मान करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। तो यह सही है, यहाँ सही का निशान भी लगा हुआ है। हमारे देश में एक ही धर्म के अनुयायी निवास करते हैं, यह गलत है। हमारे देश में कई धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, इसलिए यहाँ पे गलत का निशान लगा हुआ है। भाषण एवं लेखन से अनेक विचार प्रकट करने का सभी को पूर्ण अधिकार है, तो ये बिल्कुल सही है। सभी को स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, तो यहाँ सही का निशान लगा हुआ है। संसद एवं राज्यों के विधानमंडल के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है, तो ये भी बिल्कुल सही है, सही का निशान लगा हुआ है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद के परामर्श को मानने हेतु बाध्य होता है, ये गलत है, बाध्य नहीं है। सभी लोग संविधान को मानते हैं, हमारे देश का संविधान है, सभी को उसका पालन करना पड़ता है, कोई किसी के लिए बाध्य नहीं है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सोचकर लिखिए, तो इसका क्वेश्चन आंसर मैं आप लोगों को आगे दे दूंगा। यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए।
यहाँ पे मैं इसको बतला देता हूँ और जो गलत होगा उसका आंसर सिर्फ आपको आगे मिलेगा। तो यहाँ पे क नंबर में दिया हुआ है थल जल नभ सेना का सर्वोच्च अधिकारी राष्ट्रपति होता है, तो ये बिल्कुल सही है, राष्ट्रपति यहाँ होगा। राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, ये भी सही है। केंद्रीय सरकार के तीन अंग होते हैं, नाम लिखिए, तो यह कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश पद हेतु किसी उच्च न्यायालय से कम से कम पाँच वर्ष न्यायाधीश रहना आवश्यक है, तो ये भी सही है। उच्चतम न्यायालय में जाने के लिए किसी उच्च न्यायालय में कम से कम पाँच वर्षों के लिए कार्यरत होना चाहिए, तभी वे उच्चतम न्यायालय में जा सकते हैं। उच्चतम न्यायालय का एक मुख्य न्यायालय यहाँ पे गलत है, न्यायाधीश होता है, तो यहाँ गलत दिया हुआ है, इसका आंसर मैं आगे दे दूंगा, आप ध्यानपूर्वक समझ लीजिए। यहाँ पे न्यायाधीश होगा। भारत के प्रत्येक नागरिक को संविधान द्वारा प्राप्त मूल अधिकारों के उपयोग करने में आने वाली बाधाओं को उच्चतम न्यायालय दूर करता है। तो उच्चतम यहाँ पे सही लिखा हुआ नहीं है, आप सही लिख लेंगे, कई जगह लिखा हुआ है उच्चतम न्यायालय। क्वेश्चन नंबर फाइव में यहाँ पे आप लोग देख लें, क्योंकि इसका आंसर मैं आगे नहीं दूंगा, जो गलत होगा उसी का आंसर दूंगा। संसद द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर आवश्यक है। यहाँ पे उपराष्ट्रपति पे टिक लगा हुआ है, आप यहाँ ध्यान दें कि उपराष्ट्रपति नहीं होगा, यहाँ राष्ट्रपति होगा, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर आवश्यक है। तो इसका आंसर मैं आगे आप लोगों को दे दूंगा। संसद के प्रथम सदन लोकसभा का चुनाव आम जनता द्वारा होता है, लोकसभा का चुनाव आम जनता द्वारा होता है, ये सही है। मंत्री परिषद अपने कार्य के लिए संसद के प्रति उत्तरदायी होती है, ये भी सही है। और घ नंबर में प्रत्येक डेढ़ वर्षीय मतलब अठारह वर्षीय नागरिक मतदान करने का अधिकारी है, तो ये सही है। सभी न्यायाधीश देश की आयु तक सिक्सटी फाइव पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं, ये सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे हाँ ना में उत्तर देने के लिए कहा गया है, तो हाँ ना या सही गलत का यहाँ चिन्ह लगा हुआ है, तो इससे भी आपको पता चल जाएगा। उच्चतम न्यायालय से अवकाश प्राप्त न्यायाधीश भारत के किसी भी न्यायालय में वकालत कर सकता है, तो नहीं कर सकता, यहाँ गलत का चिन्ह लगा हुआ है, ये नहीं कर सकता, यहाँ नहीं होगा। राज्यों के उच्च न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है, तो अपील की जा सकती है, हाँ यहाँ पे होगा, सही का चिन्ह लगा हुआ है। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाने का अधिकार प्रधानमंत्री को है, तो ये गलत है, प्रधानमंत्री को नहीं है, तो यहाँ नहीं होगा, गलत लगा हुआ है। भारत का उच्चतम न्यायालय पूर्ण सक्षम एवं सर्वोच्च है, तो ये बिल्कुल सही है, यहाँ पे हाँ होगा, सही लगा हुआ है। अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति मुख्य न्यायाधीश करता है, तो यह सही नहीं है, मुख्य न्यायाधीश के सलाह से राष्ट्रपति करता है। तो यहाँ पे ये चैप्टर में ये क्वेश्चन आंसर बतलाया गया है, जो नहीं बतलाया गया यहाँ पे, जो क्वेश्चन आंसर लिखने वाले हैं। तो आइए मैं आप लोगों को आगे इसका आंसर लिख कर देता हूँ।
यह है चैप्टर 11 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। भारत का संविधान किस तिथि को लागू हुआ? भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। हमारे संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? हमारे संविधान के निर्माण में लगभग तीन वर्ष लगा। संविधान की सबसे बड़ी उपयोगिता क्या है? संविधान की सबसे बड़ी उपयोगिता सरकार द्वारा सत्ता के दुरुपयोग को रोकने में है। भारत के संविधान की दो मुख्य विशेषताएं बताइए। भारत के संविधान की दो मुख्य विशेषताएं हैं, देश का शासन जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के हाथों में होता है और संविधान सभी नागरिक को अपने धर्म के अनुसार व्यवहार करने की स्वतंत्रता देता है। चुनाव में मत देने के लिए भारत के नागरिक की आयु कितनी होनी चाहिए? चुनाव में मतदान के लिए भारतीय नागरिक की आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए क्या आवश्यक है? राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए लोकतंत्र तथा पंथ निरपेक्षता आवश्यक है। संविधान के दो प्रमुख उद्देश्य कौन से हैं? संविधान के दो प्रमुख उद्देश्य हैं। पहला, सरकार के विभिन्न अंगों के आपसी संबंधों की व्याख्या तथा दूसरा, सरकार एवं नागरिकों के आपसी संबंधों की व्याख्या करना। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। मूल अधिकार किसे कहते हैं? भारतीय संविधान में नागरिकों के शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक विकास के लिए जो आवश्यक अधिकार दिए गए हैं उन्हें मूल अधिकार कहते हैं। संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार दिए गए हैं? किन्हीं दो अधिकारों के विषय में लिखिए। संविधान में नागरिकों को छह मूल अधिकार दिए गए हैं। दो अधिकार निम्न हैं। समानता का अधिकार, कानून की नज़र में सभी नागरिक समान हैं, जाति, धर्म आदि का भेदभाव नहीं है, वे पूरे देश में कहीं भी आ जा सकते हैं। न्याय पाने का अधिकार, नागरिकों को अपने मूल अधिकारों की रक्षा हेतु न्यायालय में जाने की छूट है। नागरिकों के कितने मूल कर्तव्य हैं? किन्हीं चार मूल कर्तव्यों के विषय में लिखिए। नागरिकों के दस मूल कर्तव्य हैं, चार मूल कर्तव्य निम्न हैं। प्रत्येक नागरिक संविधान के आदर्श, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का पूर्ण सम्मान करें। भारत की प्रभुसत्ता, एकता तथा अखंडता की रक्षा करें। संकट काल में देश के आह्वान पर राष्ट्र की सेवा करें। सार्वजनिक राष्ट्रीय संपत्ति को सुरक्षित रखें तथा हिंसा से दूर रहें। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें भी क्वेश्चन ही दिया हुआ है। तो यहाँ पे राष्ट्रपति का निर्वाचन कौन करता है? संसद एवं राज्यों के विधानमंडल के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। राष्ट्रपति के अधिकार क्या है? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिमंडल, राज्यपालों, उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों, विदेशों में राजदूतों, लोकसभा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है। उपराष्ट्रपति के अधिकार क्या है? उपराष्ट्रपति अकस्मात राष्ट्रपति की मृत्यु या अनुपस्थिति पर राष्ट्रपति का दायित्व संभालता है। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। संसद के कितने भाग हैं तथा उन्हें किस नाम से पुकारते हैं? संसद के दो भाग हैं, लोकसभा तथा राज्यसभा। केंद्रीय सरकार के कोई छह महत्वपूर्ण विभाग लिखिए।
केंद्रीय सरकार के छह महत्वपूर्ण विभाग है, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका, संसद, लोकसभा, राज्यसभा। क्वेश्चन नंबर फोर में एक क्वेश्चन गलत था वहाँ पे, और क्वेश्चन नंबर फाइव में भी एक क्वेश्चन गलत था, इसलिए यहाँ पे इसका मैंने आंसर दिया हुआ है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करें में अंगा नंबर में न्यायाधीश होगा, जहाँ पे न्यायालय लिखा हुआ था और नीचे लिखे वाक्यों इसके आगे लिखा हुआ है, तो वहाँ पे क नंबर में जहाँ पे उपराष्ट्रपति पे टिक लगा हुआ था तो वहाँ पे उसका आंसर राष्ट्रपति होगा। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। आप लोगों को अगर हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके जैसे कई स्टूडेंट होंगे जिन्हें आवश्यकता होगा इस वीडियो का, तो आप इसे शेयर ज़रूर कीजिए। और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।